Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे Arif Aajakiya साहब को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे Bharat से Major Gaurav Arya जी। तो ये वीडियो जितनी इंटरेस्टिंग होगी उतनी इंपॉर्टेंट और इंफॉर्मेटिव होगी, तो इसे अंत तक देखें, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो चलिए साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं। पर अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए ऐसे लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
अजीज दोस्तों, प्रोग्राम में स्वागत है। आ, कितने साल हो गए आप लोग ये मुझे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि मेजर साहब को बुलाएं, मेजर साहब को बुलाएं। मेजर साहब हम सब की हर दिल अजीज शख्सियत हैं और मैं पर्सनली उनके ऑफिस भी जाके देख के आया हूँ। इनका इतना बिजी शेड्यूल होता है कि मेरा दिल नहीं करता कि मैं इनको तंग करूँ। आ, लेकिन आज मेजर साहब हमारे साथ हैं। मेजर साहब, thank you very much for giving us time.
पहले तो मैं आपसे माफी चाहूंगा आरिफ साहब, आपने मुझे कब से बोल रखा है, लेकिन मेरी गलती है, मैं टाइम नहीं निकाल पाया। तो मैं आ, मैं कोशिश करूंगा अगली बार आप आ, अगर कभी बुलाएंगे तो मैं हंड्रेड परसेंट समय पे, और बिल्कुल आपको कोई मुझसे थोड़ा सा चूक हो गई, भागता फिरता रहता हूँ मैं, इसलिए thank you.
Thank you sir, thank you sir. Major साहब, कल pakistan के एक मिनिस्टर ने कहा है कि ये जो अटैक हुआ था अभी pakistan आर्मी पे वजीरिस्तान में, जिसमें ऑफिशियली तो सात मारे गए, हमारी इतला है कि पंद्रह बीस मारे गए फौजी, और एक सुसाइड अटैक हुआ था। उस पर एक मिनिस्टर ने कहा है कि टीटीपी को Bharat फंडिंग कर रहा है थ्रू अफगान प्रोक्सीज और टीटीपी को Bharat चला रहा है। आप इस पूरे रीजन पे बहुत नजर रखते हैं, आप इसको किस तरह देखते हैं?
<clears throat> Arif जी, ऐसा दो तीन चीजें हैं। अगर pakistan को ऐसा लगता है कि Bharat टीटीपी चला रहा है या Bharat you know Bharat ने कुछ ऐसा करा है कि टीटीपी को पैसे दिए हैं या कुछ और Bharat ने करा है, तो मुझे एक बात ये समझ में नहीं आती कि फिर pakistan, देखिए ये लोग इस्लामाबाद में बैठते हैं सबके सब, कैपिटल है pakistan का इस्लामाबाद, और वहां पे सारे एम्बेसीज वाले रहते हैं, हाई कमीशन वाले रहते हैं, वहां पे डिफेंस अटैचीज हैं, एम्बेसडर हैं, हाई कमिश्नर हैं, सब कोई है, मतलब वहां पे सौ डेढ़ सौ होंगे वहां पे मिनिमम इस्लामाबाद में। तो मुझे यही बात समझ में नहीं आती आरिफ जी कि ऐसा ये लोग क्यों नहीं करते हैं कि सबको बुलाएं, एक जगह इकट्ठा करें, उनको ब्रीफिंग दें और सबको फोल्डर पकड़ाएं कि साहब ये Bharat की करतूत है, ये हमें प्रूफ मिले हैं, ये Bharat ने टीटीपी को पैसा दिया है, ये Bharat ने हथियार दिए हैं, ये Bharat ने ट्रेनिंग दी है, ये Bharat ने ऑर्डर्स दिए हैं, और ये डेफिनेट प्रूफ है, ये रिकॉर्डिंग है, वॉइस रिकॉर्डिंग, ये इनकी वीडियो रिकॉर्डिंग है, ये इनके सैटेलाइट के कोऑर्डिनेट, एक्स वाई जेड कुछ। क्योंकि जब देखिए Bharat आ, अगर करेगा बात तो इलेक्ट्रॉनिकली बात करेगा, क्योंकि अगर टीटीपी से बात कर रहा है, टीटीपी का ऐसा कोई हेडक्वार्टर तो है नहीं, कि शॉपिंग मॉल के तीसरे फ्लोर पे टीटीपी का हेडक्वार्टर है, ऐसा तो है नहीं। तो टीटीपी तो दहशतगर्द तंजीम है। मेरा ही कहने का मतलब है कि पाकिस्तान लगातार बोलता रहता है Bharat Bharat, और मुझे लगता नहीं है कि पाकिस्तान टीटीपी के बारे में सीरियस है। अगर पाकिस्तान सीरियस होता तहरीक तालिबान पाकिस्तान के बारे में, और पाकिस्तान सच में अपने दिल से मानता कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान की फंडिंग Bharat कर रहा है या फिर और भी कुछ ऐसा मामला है, तो पाकिस्तान उसके सबूत पूरी दुनिया को शेयर करता। वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाता, वो यूनाइटेड नेशंस में जाता और कहता कि साहब ये है, ये देखिए हमारे पास प्रूफ है, ये Bharat का असली चेहरा है, वो Bharat को एक्सपोज करता। ये जो स्टोरी है मैं बता रहा हूं, ये बाहर वालों के लिए नहीं है, ये आरएफजी स्टोरी है पाकिस्तानियों के लिए जो कि दहशतगर्दी से परेशान हो गए हैं। और पाकिस्तानी क्यों परेशान हो गए? क्योंकि यही लोग पहले, मैं सारे पाकिस्तानियों की बात नहीं कर रहा हूं, मैं कुछ की बात कर रहा हूं जिनके मन में ये गज़वा हिंद है और ये कर देंगे वो कर देंगे, तो जब तक दूसरे का खून खराबा हो इनको बहुत अच्छा लगता है, जब खुद के घर में खून के छींटे आते हैं तब इनको थोड़ा सा हरारत सी होती है, इनका फीवर चढ़ जाता है, टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो मैं पाकिस्तानी कौम को एज सच यही कहना चाहूंगा कि साहब देखिए, अगर आपके पास Bharat के खिलाफ प्रूफ है तो आप जाइए और दुनिया के सामने रखिए। आप OIC, organisation of Islamic cooperation, 57 Muslim countries है, उनके सामने प्रूफ रखिए कि साहब ये हमारे सबूत हैं और इन सबूतों की बिना पे हम ये कह रहे हैं कि Bharat ने इनको सपोर्ट करा, इनको पैसे दिए हैं, आप कुछ तो करिए। लेकिन मैं आपको बताता हूं आरिफ जी, ये मैटर क्या है। ये मैटर है pakistan का डोमेस्टिक ऑडियंस को कहना, क्योंकि आम पाकिस्तानी परेशान है, आम पाकिस्तानी की मस्जिदों में बम फूट रहे हैं, अब वो इनसे सवाल पूछता है। ये कहना बड़ा आसान है कि अफगानिस्तान से हुआ और Bharat की साजिश है। Bharat भी फॉरेन कंट्री हो गई, अफगानिस्तान भी फॉरेन कंट्री हो गई, यानी कि पाकिस्तानी आर्म्ड फोर्सेस जो हैं, जनरल आसिम मुनीर हैं या कोई भी हैं, ये कहना चाहते हैं कि साहब देखिए ऐसा है कि पाकिस्तानी जो है ना वो तो एक्चुअल में है बड़े लायक, उनकी उनकी कैपेबिलिटी में कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता, लेकिन अब भोले भी हैं, मासूम भी हैं, बच्चे जैसे भी हैं, अगर कोई साजिश कर दे तो आखिर फिर ये क्या करें, साजिश के सामने तो फिर सभी लोग नाकाम हो जाते हैं। तो ये चूरन अपनी डोमेस्टिक ऑडियंस को ये लोग आम पाकिस्तानी को बेच रहे हैं, क्योंकि ये जो सांप है ना, इन्हीं के जने हुए आरिफ जी, ये सारे के सारे लश्कर तैयबा और तहरीक तालिबान pakistan में सिर्फ इतना फर्क है कि एक Bharat के खिलाफ ऑपरेशन करता है और जो दूसरा है वो pakistan के खिलाफ ऑपरेशन करता है। इनकी आइडियोलॉजी, इनकी रेडिकल इस्लामिस्ट आइडियोलॉजी, इनकी खिलाफत बन जाएगी, काफिरों को मार देंगे, ये सब की सब इनकी आइडियोलॉजी बिल्कुल एक जैसा इनका दिमाग है, इसमें देयर इज नो डिफरेंस। इनके टारगेट अलग है, that's it. Tehreek Taliban Pakistan pakistan में जाके ठोकता है और लश्कर तैयबा Bharat के अंदर ऑपरेशंस करता है, that is the only thing.
मेजर साहब, प्रेसिडेंट ट्रंप जब प्रेसिडेंट था तो उसने कहा था कि हमने पाकिस्तान को 32 बिलियन डॉलर दिए, लेकिन जिन टेररिस्ट के खिलाफ लड़ने के लिए दिए उनको पाकिस्तान ने बचा के रखा। और दुनिया को पता है कि Taliban were created by Pakistan, Taliban Pakistan के मदद से वापस पावर में आए। तो क्या वजह है कि तालिबान आज पाकिस्तान से इतना खिलाफ हैं, पाकिस्तान से इतनी नफरत करते हैं और कंपैरेटिवली Bharat पे भरोसा ज्यादा कर रहे हैं तालिबान, क्या वजह है?
इसमें दो तीन बातें, थोड़ा सा माजी में जाना पड़ेगा, तारीख में जाना पड़ेगा, इतिहास में जाना पड़ेगा आरिफ जी। बात यह है कि अक्सर पाकिस्तानी ये कहते हैं कि you know जहां तक तालिबान की बात है, ये वो अपने आप को भी पाकिस्तानी कहते हैं कि हम विक्टिम हैं और हमारे लोग मारे गए, और दुनिया को इससे फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वो लोग क्यों मरे, वो जो पाकिस्तानी अस्सी हजार मरे या कहते हैं सौ अरब का हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर you know खत्म हो गया है, ये फिगर कहां से आए पहली बात। और दूसरी चीज ये है, मैं जानना ये चाहता हूं, जो भी पाकिस्तानी अगर आपका प्रोग्राम देख रहा है, मैं ये समझ नहीं पाया अभी तक, है ना, पूरे पाकिस्तान का गेम प्लान। ये खुद दहशतगर्दों को जन्म देते हैं, खुद सांप पालते हैं, फिर सांप इनको काटते हैं, फिर ये कहते हैं कि सांप बड़ी बुरी चीज होती है, तो भैया पालते क्यों हो सांप? और दूसरी चीज, ये जो ट्रंप कहता है कि हमने बत्तीस अरब डॉलर दिए पाकिस्तान को, ये जरा पाकिस्तानी खुद दिल पे जरा हाथ रख के अपने ईमान को, जिसको कहते हैं ना हिंदी में साक्षी मान के, ये बताएं कि ये पैसे किस चीज के लिए थे, ये थे क्यों, ये क्यों अमेरिका ने पैसे दिए पाकिस्तान को? कोई ये तो बताए, ये पूछे पाकिस्तानी, पूछे अपने सियासतदानों से या अपने मिलिट्री के जो लीडर्स हैं इनके, जो मिलिट्री के जनरल्स हैं, उनसे पूछे कि भाईजान ये पैसे आपने पकड़े क्यों अमेरिका से? ये बेसिकली पैसे इसलिए पकड़े कि अफगानिस्तान के अंदर अमेरिकन्स का और एलाइड फोर्सेस के ऑपरेशन होते रहे। आप कराची के रहने वाले हैं, बिन कासिम पोर्ट से इनका माल जाता था, तोरखम के थ्रू अफगानिस्तान जाता था। तो जिस जहनी आजादी की बात इमरान खान ने करी थी कि साहब अफगानों को जहनी आजादी मिल गई है और अमेरिकन चले गए हैं, उनको अगर वो गुलाम थे अमेरिकन के अंडर, अगर तो वो गुलाम थे तो उनको गुलाम रखने का किरदार पाकिस्तान को जाता है, क्योंकि पाकिस्तान उनको गुलाम रखने के लिए बत्तीस अरब डॉलर, यही तो है सर, यही तो है। कभी पोलियो के कतरों के नाम पे आपने दे दिया, कभी औरतों के एजुकेशन के नाम पे दे दिया, कभी आपने पब्लिक सैनिटेशन के नाम पे दे दिया, कभी आपने जेंडर इक्वालिटी के नाम पे दे दिया, कभी आपने एजुकेशन के नाम पे दे दिया, कभी आपने क्लाइमेट फंड के नाम पे दे दिया, कभी आपने बोला कि कोलिशन रिलीफ फंड है जो कि एक बहुत बड़ा फंड है, कोलिशन रिलीफ फंड के, यानी कि आपने रास्ते, आपसे मेरी मुराद यहाँ पे आ, आ, अमेरिका है, अमेरिका ने बहाने ढूंढे कि पाकिस्तान को अफगानिस्तान में जो बुरे काम कर रहा है, जो इनके कुकर्म हैं, उनके लिए इनकी फंडिंग कैसे करी जाए। अब ये सारी फंडिंग के बाद ये बोलना कि साहब हम ही विक्टिम हैं, भैया आपने पैसे लिए थे, अब मैं अगर टैक्सी चलाता हूं, मैं आरिफ साहब आपकी ऑडियंस को समझा देता हूं, अगर मैं टैक्सी चलाता हूं और कोई मेरी गाड़ी में बैठता है और कहता है कि जी के मैं पांच हजार रुपए आपको दूंगा, आप मुझे यहां से श्रीनगर ले जाएंगे और श्रीनगर से वापस लेकर आएंगे, दो दिन के अंदर पांच हजार रुपए में हमारी डील तय हो गई। रास्ते में मैं गाड़ी चला के ठोक दूं और मेरे हाथ पैर टूट जाएं, तो जिसने मुझे पैसे दिए श्रीनगर जाने के लिए और वापस आने के लिए, या नैनीताल या शिमला कोई भी हिल स्टेशन ले लीजिए, मैं उस पर इल्जाम नहीं लगा सकता कि तुम्हारी वजह से मेरा एक्सीडेंट हुआ है। आप नहीं पैसे लेते, आप नहीं गाड़ी चलाते, इन लोगों ने पैसे लिए। अच्छा, आपका दूसरा सवाल यह है सर कि क्यों भला समझते हैं? क्योंकि मैं आप देखिए, अफगान जो है ना, इन्होंने हर समय अफगानों को यह बताया कि भैया अफगानिस्तान हमारा पांचवां सूबा है, हम अफगानिस्तान पे कंट्रोल कर लेंगे, ऐसा कर लेंगे, वैसा कर लेंगे। अब अफगानिस्तान वालों पर तो किसी का बाप कंट्रोल नहीं कर पाया आज तक, ये आपको भी पता है, दुनिया जानती है, मैं और आप क्या जानते हैं, दुनिया बेहतर जानती है कि अफगानों को कोई कंट्रोल नहीं कर पाया। और अफगानिस्तान से तो सिकंदर भी आया था, वो तो किसी के हत्थे चढ़े नहीं आज तक अफगान, राइट। सेकंड स्टेप ये है कि इनका किरदार इतना बुरा रहा है। आज की तारीख में अफगानों को यह पता है कि जो हमारे यहाँ सिविल वॉर है, हमारे यहाँ खून खराबा है, वो किसकी बदौलत है। ये जो बत्तीस अरब डॉलर का हवाला ट्रंप ने अपने ट्वीट में भी दिया था, I think first of January को उसका ट्वीट है, न्यू ईयर का ट्वीट है, जब उसने बोला था कि पाकिस्तान ने ये करा वो करा है। सर आप इसको इस तरीके से देखिए कि ट्रंप क्यों कह रहा है ये, क्यों, ये सब इंटर रिलेटेड है। अमेरिका पाकिस्तान को पैसे देता है, पाकिस्तान दहशतगर्द तैयार करता है, पाकिस्तान मदरसों में वो औजार तैयार करता है, वो इंस्ट्रूमेंट्स तैयार करता है, वो जिहाद करता है अफगानिस्तान में। अफगानिस्तान में लोगों के घर जलते हैं, लोग परेशान होते हैं, लोग पाकिस्तान भाग कर आते हैं क्योंकि वहां पे भी पश्तून पॉपुलेशन है, यहाँ पे भी पश्तून पॉपुलेशन है, मैक्सिमम पाकिस्तान में है, आउटसाइड ऑफ अफगानिस्तान। वो लोग यहाँ पे भाग कर आते हैं। फिर पाकिस्तान ये भी कहता है कि हमने तुम्हारा ध्यान रखा, हमने तुम्हें बैठा के रोटी खिलाई। पाकिस्तान पैसे भी लेता है यूएन से रेफ्यूजीज को पालने के लिए, वो पैसे रेफ्यूजीज पे खर्च भी नहीं करता, वो अपनी जेब में पैसे डालता है और फिर इनके ऊपर एहसान जताता है। और एहसान जताने के बाद जब सब कुछ पैसा खत्म हो जाता है और यूएन कहता है कि अब हम पैसा नहीं देंगे और अमेरिकन अफगानिस्तान से चले जाते हैं, तब पाकिस्तान सत्रह लाख अफगानों को बोलता है कि गेट आउट, अब ये गाय दूध नहीं देती, अब हमें गाय की जरूरत नहीं है, तुम निकलो यहां से। उनको निकाल भी देता है। ये अफगानों को पता है सर, अफगान बेवकूफ नहीं है, वो बड़ी सुलझी हुई कौम है, उनको सब कुछ पता है ये पाकिस्तानी क्या ड्रामा कर रहे हैं, इसीलिए वो नफरत करते हैं। Bharat से नफरत इसलिए नहीं करते क्योंकि Bharat कहता है यार आप बताओ आपको क्या चाहिए, हमें आपसे कुछ नहीं चाहिए। आपको पार्लियामेंट चाहिए, बना दी, आपको डैम चाहिए, बना दिया, स्कूल चाहिए, कॉलेज चाहिए, सड़क चाहिए, लाइब्रेरी चाहिए, क्या चाहिए आपको? चाहिए ना आपको, हमने बना दिया। हमने तीन अरब डॉलर खर्च कर दिए, हम और तीन अरब और खर्च कर देंगे अफगानिस्तान के ऊपर। जब यह बात आएगी कि भाई आपको अफगानिस्तान से क्या चाहिए, हमने अफगानिस्तान से कुछ नहीं मांगा। जब अफगानिस्तान की सरकार, उस समय जो अशरफ गनी की सरकार थी, जिसने ये बोला कि साहब ये हमारा जमीन से मिनरल्स निकाल लें, उन्होंने और देशों को भी बुलाया, हम भी वहां पे थे, हमारा टेंडर ठीक लगा उनको, हमें कॉन्ट्रैक्ट मिला, इससे ज्यादा हमारा कोई लेना देना नहीं है। कल अगर अफगान लोग ये बोलेंगे कि Bharat को यहाँ पे बहुत बड़ा 500 बेड का एक सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल बनाना चाहिए, Bharat बना देगा। उसके एवज में Bharat को क्या चाहिए? Bharat को कुछ नहीं चाहिए। अफगान जो लोग हैं उनकी दोस्ती, उनका प्यार, उनका आशीर्वाद, उनकी मोहब्बत, ये Bharat के लिए बहुत है। हमें कोई इंटरेस्ट नहीं है किसी को अपना पांचवा सूबा, छठा सूबा, स्ट्रेटेजिक डेप्थ, ये काम हम लोग करते ही नहीं है। और अफगान ये सब चीजें पहचान गए हैं हमारे बारे में भी और पाकिस्तान के बारे में भी।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arif Aajakiya साहब और Major Gaurav Arya साहब का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और इसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। जहां पे Gaurav Arya जी ने पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब दिया, वही पाकिस्तान जो अफगानिस्तान के साथ बुरे हालात के जो इल्जाम है वो हमारे देश Bharat पे लगा रहा है। तो आपने देखा Gaurav Arya साहब ने यह कहा कि पाकिस्तान अगर सांप पालेगा तो सांप काटेंगे ही। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपने से लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहे। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.